Hello everyone, class 2, semester 2, page number 69. Dear students, आज हम पढ़ेंगे short forms of special verbs. Dear students, यहाँ पर देखिए कैसे Special Verbs को शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखा गया है। ओके, she is eating, वो खा रही है, है ना। यहाँ पर Special Verb कौन सा है? इज है, है ना। नीचे कैसे लिखा गया है देखिए, she apostrophe और एस शॉर्ट फॉर्म में ईटिंग। कैसे पढ़ेंगे? She is eating. Okay, पहले हमने कैसे पढ़ा था, ऊपर का सेंटेंस देखिए, she is eating. Second sentence में देखिए, she is eating. Okay, next sentence देखिए, she is not reading, वह नहीं पढ़ रही है। यहाँ पर Special Verb क्या है? इज है, है ना। देखिए इसे कैसे लिखा गया है शॉर्ट फॉर्म में, इजंट, है ना। कैसे पढ़ेंगे? She isn't reading, वह नहीं पढ़ रही है। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस देखिए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए they are running. नीचे देखिए कैसे शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है, दे अपोस्ट्रोफी और आर ई। ओके, ऐसे ही आपको लिखना है, लर्न करना है। ओके, they are running, वे भाग रहे हैं। शॉर्ट फॉर्म में कैसे पढ़ेंगे? देर रनिंग, वे भाग रहे हैं। ओके, नेगेटिव सेंटेंस को कैसे हम शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे? देखिए, they are not walking, वे नहीं चल रहे हैं। यहाँ पर देखिए are not को कैसे शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है, दे आंट वॉकिंग। ओके, देखिए कैसे लिखा गया है, A R E N apostrophe T. Okay, they aren't walking, वे नहीं चल रहे हैं। ओके, ऐसे ही आपको बाकी एक्सरसाइज करना है। ओके डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए learn the following short forms. नीचे देखिए टेबल में कैसे शॉर्ट फॉर्म्स लिखा गया है, वैसे ही आपको लिखना है, लर्न करना है। ओके।
डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए I am short form में कैसे लिखोगे? आई अपोस्ट्रोफी और एम कैसे रीड करोगे? I'm. Okay, next he is, he is को शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखोगे? H E he apostrophe S, his कैसे रीड करोगे? हिज। पहले हमने कैसे रीड किया? He is. जब शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तब हम कैसे रीड करेंगे? His. Okay, next she is short form में कैसे लिखेंगे? She apostrophe S. Okay, कैसे रीड करेंगे? She's. Okay, next it is short form में कैसे लिखेंगे? It apostrophe S. Read कैसे करेंगे? It's. Okay, next we are short form में कैसे लिखेंगे? वी अपोस्ट्रोफी आर ई कैसे रीड करेंगे? We're. Okay, next you are short form में कैसे लिखेंगे? You apostrophe R E read कैसे करेंगे? Your. Next they are short form में कैसे लिखोगे? They apostrophe R E read कैसे करोगे? There. Is not short form में कैसे लिखेंगे? I S N apostrophe T. Okay, read कैसे करेंगे? Isn't. Is not short form में isn't. Okay, next are not short form में कैसे लिखेंगे? A R E N apostrophe T read कैसे करेंगे? Aren't. Okay, are not short form में कैसे रीड करेंगे? Aren't. Okay, next was not short form में कैसे लिखेंगे? W A S N apostrophe T read कैसे करेंगे? Wasn't. Next were not short form में कैसे लिखेंगे? W E R E N apostrophe T read कैसे करेंगे? Weren't. Okay, were not short form में कैसे रीड करेंगे? वोंट। ओके डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए Is this a rose, क्या यह गुलाब है? यदि हाँ है तो आपको यस बोलकर आपको आंसर देना है, यदि नहीं तो आपको नो बोलकर आंसर देना है। देखिए यस it is, हाँ यही है। यदि आपको मैं पूछता हूँ is this a रोज, यदि हाँ तो आपको कैसे आंसर देना है? यस it is, okay. यदि नहीं तो कैसे? नो it isn't. देखिए यहाँ पर कैसे शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है, वैसे ही आपको नीचे दिया गया एक्सरसाइज आपको करना है। ओके, दूसरी तरीके से कैसे बोलोगे? नो it's not, okay, नहीं है। यदि नहीं है बोलना है कैसे बोलोगे? नो it isn't. ये एक तरीका है। दूसरे तरीका कैसे है? No it's not. Okay. Answer these questions in short form. Dear students, जैसे हमने ऊपर का किया है ना, is this a rose, yes it is, no it isn't, no it's not, वैसे ही इस एक्सरसाइज को हमको करना है। Okay, one number, it is hot today, क्या आज गर्मी है? डियर स्टूडेंट्स आपको आंसर देना है येस और नो। ओके, यदि हाँ तो यस it is, यदि नहीं तो आपको कैसे बोलना है? नो it isn't. दूसरा तरीका नो it's not. Okay, यहाँ पर देखिए कैसे शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है, वैसे ही आपको बाकी करना है। Okay, second number, is this a flower, क्या यह एक फूल है? यदि हाँ तो यस it is, यदि नहीं तो नो it isn't. Isn't का spelling I S N apostrophe T. Okay, दूसरा तरीका no it's not. Okay, third number, are you a student, क्या आप स्टूडेंट हैं? यदि हाँ तो यस I am, यदि नहीं तो no I am not. Okay, fourth number, is Neha your sister, क्या नेहा आपकी बहन है? यदि हाँ तो आंसर कैसे बोलोगे? यस she is. Okay, यदि नहीं तो नो she is not. दूसरे तरीका कैसा है? No she isn't. Okay.
Fifth number, is your father a doctor? क्या आपके पिता डॉक्टर हैं? यदि हाँ तो यस he is, यदि नहीं तो कैसे बोलोगे? नो ही is not. दूसरे तरीका no he isn't. Okay dear students, यहाँ पर आपको देखना है कैसे शॉर्ट फॉर्म लिखा जाता है। He is, his, है ना, H E apostrophe S. Okay, isn't को कैसे लिखोगे? I S N apostrophe T. Okay, next exercise, rewrite each sentence using the short form of underline words. Dear students, यहाँ पर जो वर्ड्स को अंडरलाइन किया गया है उसे आपको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। ओके डियर स्टूडेंट्स, यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है, देखिए यहाँ पर टेबल है, देखिए यहाँ पर है शॉर्ट फॉर्म कैसे लिखा गया है। Okay, it is, it is को कैसे लिखा जाता है? It's. Okay, you are, you are को शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखा जाता है? Your. Okay, यहाँ सब कुछ है। ओके, चलो हम करते हैं एक्सरसाइज। वन नंबर देखिए, it is raining, बारिश हो रही है। It is को शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखोगे? It's, it's raining. Okay, you are telling lie. Second number देखिए, तुम झूठ बोल रहे हो। You are को शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखोगे? योर, है ना, U apostrophe R E, your telling lies. Okay, third number, he is having dinner, वह डिनर खा रहा है। He is को शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखोगे? He apostrophe S, having dinner, he is having dinner. Okay, fourth number, she is making a doll, वह डॉल बना रही है। शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखोगे? She is making a doll. Okay, five number, we are playing a match, हम एक मैच खेल रहे हैं। We are playing a match, है ना, शॉर्ट फॉर्म में we apostrophe R E. Read कैसे करोगे? Were, were playing a match. Six number, they are plucking flowers, वे फूल तोड़ रहे हैं। ओके, Short form में कैसे लिखोगे? They apostrophe R E, they're plucking flowers. Okay. Seven number, I am doing my homework. Dear students, यहाँ पर देखिए I am underline किया गया है, उसे आपको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। I apostrophe M. Okay, I am doing my homework. Okay, मैं मेरा होमवर्क कर रहा हूँ। Okay, next exercise one number, it is not raining. Short form में कैसे लिखोगे? It's not raining. दूसरा तरीका कैसा है? It isn't raining. Second number, you are not telling lies. Short form में you are not telling lies, you aren't telling lies. Third number, he is not having dinner. यहाँ पर देखिए शॉर्ट फॉर्म में he is not having dinner. दूसरा तरीका, he isn't having dinner. Four number, she is not making a doll. Short form में she is not making a doll, she isn't making a doll. Fifth number, we are not playing a match. Short form में we are not playing a match, we aren't playing a match. Six number, they are not plucking flowers, they are not plucking flowers, they aren't plucking flowers. Okay. Seven number, I am not doing my homework. Short form में I am not doing my homework. Okay. Next exercise, rewrite each sentence using the short form of underlined words. Dear students, यहाँ पर सेंटेंसेस दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर अंडरलाइन किया गया है, उसे आपको चेंज करना है, यानी शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। जो अंडरलाइन किया गया है उसे आपको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। यदि आपको नहीं आ रहा है, पीछे देखिए बॉक्स दिया गया है, वहाँ पर है। ओके, ये आपके लिए होमवर्क है। ओके डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए बॉक्स में यहाँ पर सब कुछ दिया गया है। जो इस एक्सरसाइज में अंडरलाइन किया गया है उसे ही आपको चेंज करना है और आपको रीराइट लिखना है, फिर से लिखना है। ओके, ये एक्सरसाइज आपके लिए होमवर्क है। Okay, thank you.